हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे देश के भविष्य लोग। तो आज के सेशन में हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं उस पर पहले हम बात करेंगे ही, कोई एकदम चिंता करने वाली कोई बात ही नहीं है। तो भाई मैं हूं छाया प्रतिभा खिलवाड़, आप लोगों की BIOLOGY फैकल्टी, स्वागत करती हूं आपका फिर से एक बार Abhipsa Education For Excellence के इस प्लेटफॉर्म पर। तो बच्चों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं इस पर हम बात करेंगे। पहले तो मुझे ये बताओ आप लोग की तैयारी फिर से कैसी चल रही है, ठीक है? क्योंकि जैसे जैसे पेपर पास आ रहा है ना तो ये वाला सीन हो रहा है सबका, टेंशन टेंशन में आने हो रहा है। तो भाई टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, जितना हाइपर होते जाओगे उतना तुम भूलते जाओगे किसी चीज़ को। एकदम एंजॉय करके पढ़ो, मस्ती में पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। सीरियस, एकदम ज़्यादा सीरियस भी होने की जरूरत नहीं है, नहीं तो पता चला सीरियस होकर हॉस्पिटल पहुंच जाओ। तो बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छे से होगी सबकी तैयारी और अच्छे से पढ़ो। बेस्ट ऑफ लक है, रोज डेली एकदम अच्छे से मेहनत करते जाओ, रिवाइज करते जाओ, पढ़ो रिवाइज करो, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम क्या बात करने वाले हैं उस पर हम फोकस करने वाले हैं। हमारा फोर्थ यूनिट का तीन अंक का जो प्रश्न है आज उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। फिर हमारा फोर्थ जो यानी कि फोर्थ यूनिट का फोर्थ अंक का जो क्वेश्चन है वो सिर्फ वही बचा रहेगा। वो क्या क्या क्वेश्चन आता है वो सारा मैं बता दूंगी, टेंशन नॉट, तो मैं हूं वैसे भी। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज के सेशन में पहले प्रश्न के ऊपर हम बात करेंगे। तो क्या है भाई, पहला प्रश्न क्या दिया आपकी स्क्रीन पर, पहला ध्यान से पढ़ेंगे। क्या लिखा है, यूजेनिक्स किसे कहते हैं, यूजेनिक्स की कोई दो उपयोगिता लिखिए, ठीक है। तो क्या होता है भाई यूजेनिक्स क्या होता है, पहली बार सुना हुआ है क्योंकि पहली पहली बार ही मोहब्बत होती है सबको। तो यूजेनिक्स क्या है इस पर हम बात करेंगे, ठीक है। मोहब्बत का नाम लेके कुछ लोग इतना मतलब खुश काहे हो जाते हो भाई, मत खुश हुआ करो, ठीक है। चलो आगे देखते हैं यूजेनिक्स किसो किसे कहते हैं, पर इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ध्यान दो यूजेनिक्स होता क्या चीज, ठीक है। देखो जब हम अनुवांशिक अभियांत्रिकी पढ़ते थे, यानी कि जीन का फेर बदल करके एक नए प्रकार के डीएनए को विकसित करना, एक नए प्रकार के प्लांट को विकसित करना, एक नए प्रकार के जंतु को विकसित करना, डीएनए के खंड को फेरबदल करना, टूटे हुए डीएनए को जोड़ देना, दिस इज क्या है ये जेनेटिक्स, यानी कि अभियांत्रिकी, जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज करके हम सारी चीजें करते थे, यानी कि बायोटेक्नोलॉजी का यूज करके ही हम करते थे। ये आपने पढ़ा हुआ है, अगर पढ़ा है तो चीज चीजें याद हो जानी चाहिए, ठीक है। चलो तो ये क्या चीज होता है यूजेनिक्स जो होता है, एक नया शब्द आ गया, सुनने पर ऐसा लगता है हम पहले सुने ही नहीं है, ठीक है। तो ध्यान देना बेटा, ये क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग का ही प्रयोग करके हम क्या करते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग का ही प्रयोग करके मानव के यानी आने वाली जो जनरेशन होगी उस पे हम नियंत्रण करेंगे। यानी कि यदि कोई ऐसा जीन्स है, मान लो जाए एक फादर है और उनके जीन्स में थोड़ी सी खराबी है, आने वाले जनरेशन हम क्या करेंगे, इस टेक्निक का यूज करके यानी कि यूजेनिक्स की सहायता से हम क्या करते हैं, उस जो आने वाली पीढ़ी में उत्पन्न होने वाले जो डीएनए होते हैं उस पर हम कंट्रोल करेंगे कि भाई साहब आपके पेरेंट्स का डीएनए में यदि कोई दिक्कतें हैं तो आने वाले जनरेशन में वो दिक्कतें ना हो, उनके बच्चों में वो दिक्कतें हो। हो सकता है ना कि दादा में कोई दिक्कत है तो उनके, अ, प-, पापा के में आ गया वो जीन्स का जो है, ठीक है, फिर आने वाले संतान के में आ जाए। तो ये जो जेनेटिक पीढ़ी दर पीढ़ी जो कैरेक्टर लक्षण जो स्थानांतरित हो रहा है दादा से पापा में, पापा से बच्चों में, ये जो सीक्वेंस जो चल रहा है लक्षणों का, ठीक है, उस पर हमको कंट्रोल करना है। दिस इज यूजेनिक्स, यही क्या है, यूजेनिक्स कहलाता है, ठीक है। चलो तो यूजेनिक्स अब इनकी भाषा में सुनते हैं भाई साहब क्या लिखा है। अब तो अभी ने पापा दरदादा, पापा परदादा की हमने बात करी तो ठीक है, अब आते हैं वापस से। यूजेनिक्स वह विधि जिसके द्वारा भावी मानव पीढ़ी को अनुवांशिक आधार पर सुधारने का प्रयास किया जाता है। मैंने जस्ट वही कहा, मैंने अपने लैंग्वेज में बताया है कि आप समझ ही गए होंगे, उम्मीद करती हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी वही लिखा है। मानव पीढ़ी का मतलब क्या होता है, जनरेशन, एक से दूसरे जनरेशन, दूसरे से तीसरे जनरेशन में यदि अनुवांशिक कोई भी डिसऑर्डर होता है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं इस मेथड के द्वारा, यानी कि यूजेनिक्स के द्वारा, ठीक है। ये है क्या कहलाता है, इसी को हम लोग कहते हैं क्या, यूजेनिक्स कहते हैं। अब इसके दो प्रमुख कार्य क्या है जो पूछा बता दो भाई। शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों को प्रजनन के लिए प्रोत्साहित करना। जो व्यक्ति शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ है, स्वस्थ व्यक्ति है, उनको हम प्रजनन के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं इसके माध्यम से। सेकंड क्या है भाई, शारीरिक व मानसिक रूप से अगर कोई विकृत है उन लोगों को भी हम गुणन यानी कि मल्टीप्लिकेशन और प्रजनन के लिए भी तैयार कर सकते हैं। हाँ, तो साहित्य का ना मतलब देखो, कभी-कभी ये होता है कि जैसे दो कपल हैं, ठीक है, दो कपल का मतलब ये है कि जिनकी शादी हो चुकी है, अब उनके में कोई दिक्कतें आ गई होंगी, हो सकता है कि मेन, अ, पापा या फिर मम्मी जि-, जिनके भी किसी एक के में डिसऑर्डर आ गया है, कोई भी क्रोमोसोमल एक्सचेंज या डीएनए का कोई दिक्कत आ गया, अब आने वो चाहते हैं कि आने वाले बच्चों में ना हो, तो हम क्या करेंगे, इस मेथड के यूज करके हम क्या करेंगे, आने वाली पीढ़ी कैसी होनी चाहिए, वो डीएनए उसके में डिसऑर्डर नहीं होना चाहिए, स्वस्थ होना चाहिए, इसलिए हम कौन सा मेथड यूज करेंगे, यहाँ पर यूजेनिक्स का मेथड हम यूज करते हैं, ठीक है। आई होप ये दिमाग में चला गया होगा यूजेनिक्स एक्चुअल में क्या होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है भाई, इसकी उपयोगिता के बारे में देखें कि क्या क्या उपयोग है। पढ़ते हैं, पहला क्या लिखा है, अनुवांशिकी के क्षेत्र में विकास के साथ साथ समान प्रजातियों में चयनात्मक प्रजनन का विकास, जस्ट वही है प्रजनन का विकास करना, फिर से रिपीट हो गया। पुनर्योगत डीएनए टेक्निक विकास के साथ विभिन्न जीवों में अनुवांशिक पदार्थों का कृत्रिम रूप से स्थानांतरण, यानी कि जब हम पुनर्योगत डीएनए पढ़ते हैं तो क्या करते हैं, दो, दो टाइप के डीएनए यानी कि vector DNA and foreign DNA को एक साथ मिक्स करते हैं, लाइगेज एंजाइम से जोड़ देते हैं, देन लाइगेज एंजाइम के साथ जब जोड़ते हैं तो क्या बन जाता है, वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाता है। अब इस रिकॉम्बिनेंट जो डीएनए टेक्नोलॉजी जो है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनना, देन उसके बाद एक नए टाइप के बैक्टीरिया सेल में ट्रांसफर करना, उसकी कॉपी तैयार करना, जो अच्छी चीज है वो हम तैयार कर लेते हैं। तो इसके माध्यम से हमने क्या किया, जो पुनर्योगज डीएनए टेक्निक का यूज किया, उसके विकास के साथ साथ हमने डिफरेंट टाइप के जीवों में भी क्या किया, अनुवांशिक पदार्थों को कृत्रिम रूप से, मतलब मानव निर्मित, मनुष्य के इच्छा के अकॉर्डिंग रूप से स्थानांतरित कर दिया। जस्ट वही चीज है पुनर्योगज डीएनए टेक्निक का यूज करना, ठीक है। इस टेक्निक से हम जीएम खाद्य, याद करो क्या है, अनुवांशिक रूपांतरित फसल, जीएम फसल का उत्पादन भी हम कर सकते हैं। भाई साहब मुझे पता चल ही गया कि इसमें डिसऑर्डर हो गया, इसके जेनेटिक्स में, इसमें डीएनए में डिसऑर्डर हो गया, मैं नहीं चाहती कि आने वाले पीढ़ी में भी यही डिसऑर्डर दिखाई दे मुझे, यही जेनेटिक्स की बीमारी या रोग हमको दिखाई दे, तो मैं क्या करूंगी, इस टेक्निक का यूज कर सकती हूँ, ठीक है। जीवों की क्लोनिंग, क्लोनिंग मतलब होता है कॉपी तैयार करना, इसकी कॉपी तैयार कर सकते हैं। जीन थेरेपी यानी कि जीन का उपचार हम इसके माध्यम से कर सकते हैं। ये है यूजेनिक्स। अब इसकी उपयोगिता को आपको याद करना है, होता क्या चीज है उसको याद करना है, कार्य क्या है उसको याद करना है। अब यहाँ पर से ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन ऐसे बनेगा, या तो वो क्वेश्चन पूछ ले कि होता क्या है और इसके क्या लिखे, उपयोगिता लिखे, या फिर ये क्वेश्चन पूछेगा होता क्या है, इसके कार्य लिखे। तो यहाँ से थ्री मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर बन गए, ठीक है। चलो भाई तीन नंबर आपका मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, नेक्स्ट प्रश्न आते हैं हम, अनुवांशिक रूपांतरित फसलों के उत्पादन के लाभ व हानि हमने पढ़ चुका है, याद करो हमने पिछले लेक्चर में अनुवांशिक रूपांतरित फसल के बारे में बात की थी, वही जीन का जीन एक्सचेंज करना, मतलब जीवित जीवों के जीन्स को हम क्या करेंगे, आपके फसल में ट्रांसफर कर देते हैं और एक नया प्रकार का डीएनए तैयार करते हैं, वही कहला देता है अनुवांशिक रूपांतरित फसल। एक नया फसल तैयार हो गया, जीन्स चेंज हो गया, मुझे जो चाहिए उस जीन को ट्रांसफर कर, ठीक है। तो ये मैं फिर से नहीं बताऊंगी क्या होता है, इसके लाभ सीधा हम पढ़ते क्या क्या, क्यों हमने ये अनुवांशिक रूपांतरित फसल को पढ़ा, मतलब देखा है, हमने किया है, क्या है इसमें। चलो पहला, इस प्रकार के फसलों में क्या होगा भाई साहब, न्यूट्रिशन होगा, पोषण कूट कूट के भरा होना चाहिए।
पोषण गुणवत्ता में सुधार, ठीक है, इंप्रूवमेंट इन न्यूट्रिशन क्वालिटी हुआ है, जैसे अधिक उत्पादन, अच्छा प्रोटीन घटक, अच्छे आवश्यक गुण, जैसे गेहूं की अच्छी बेकिंग गुणवत्ता, जैसे जौ की अच्छी मल्टी, अ, माल्टिंग गुणवत्ता, इसका विकास इस प्रकार की फसलों में हुआ। इसका मतलब ये, इतना बड़ा लेक्चर देने का सीधा सीधा मतलब ये हुआ, हम एक ऐसे प्लांट को विकसित करते हैं जिसमें न्यूट्रिशन अच्छा भरपूर होना चाहिए। पहले तो ये, ठीक है, कोई भी प्लांट आप जैसे सब्जी भी खाते हो तो डॉक्टर क्या बोलते हैं, अब न्यूट्रिशन होना चाहिए भाई साहब, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन वाली चीजों को खाओ, ये कहता है डॉक्टर। तो यही चीज है कि हम इस अनुवांशिक रूपांतरित फसल में हम क्या करते हैं, हम ऐसे प्लांट को ग्रो कर रहे हैं जिसमें न्यूट्रिशन अच्छा होना चाहिए, गुणवत्तापूर्वक होना चाहिए, कोई डिसीज नहीं होना चाहिए, कोई, अ, मतलब प्रतिरोधी होना चाहिए, कोई भी आपके बैक्टीरिया वायरस के प्रति प्रतिरोधी होना चाहिए, ऐसे चीजों का प्रोटीन कूट कूट के भरा होना चाहिए उसमें, तभी तो मतलब है खाने का। फोकट खाओगे क्या? अंडा कैसे खाते हो? जिम वाले जाते हैं तो कैसे खाते हैं? अंडा लो, अंडा लो, क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें प्रोटीन है। जस्ट यही चीजें हैं कि ऐसे फसल हम प्रोड्यूस करें, उत्पादन करें जिसमें प्रोटीन भी होना चाहिए, पोषण गुणवत्ता व सुधार होनी चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या लिखा है भाई, लवण व सूखा सहिष्णुता पूर्वक ऐसे फसलों को तैयार करेंगे जो क्या हो, अजैविक दबाव प्रतिबल यानी कि अबायोटिक स्ट्रेस, जैसे ठंडा हो, ताप हो, दाब हो, इसके प्रति रेजिस्टेंस होना चाहिए उनका बॉडी या प्लांट जो होना चाहिए, जो भी प्लांट है वो ताप, दाब, ठंड जो भी है इसके प्रति सहिष्णुता होनी चाहिए उसमें, यानी कि अपने आप को प्रोटेक्ट करने योग्य उसमें ये क्वालिटी होनी चाहिए। तो ये है जीएम फसल, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है इस प्रकार की फसलें रासायनिक पीड़कनाशियों पर कम निर्भर। आप छिड़कते हो ना, जो किसान होते हैं वो क्या करते हैं, पीड़कनाशी डालते हैं ताकि, अ, जो कीड़े मकोड़े हैं वो खत्म हो जाए, छोटे छोटे घुन लग जाते हैं, हम लोग कहते हैं उसको आम भाषा में कहते हैं घुना लग गया, कहते हैं ना हमारे छत्तीसगढ़ में क्या बोलते हैं, घुना लग गया, ठीक। तो ये मत हो, इसी के लिए इस प्रकार के फसलों को तैयार किया जाता है, ठीक है। इसके हानि भी है, ये भी याद रखना, लाभ तो है साथ में हानि भी है। नेक्स्ट है इस प्रकार के फसलें कटाई के पश्चात होने वाले नुकसान को कम करता है। जब हम कटाई करते हैं तो बहुत सारे क्या होते हैं इसमें, अ, नुकसान हो जाता है, हमारे इंपॉर्टेंट फसल वो भी कट जाते हैं, तो उस प्रकार के फसल के लिए भी इसको यूज किया जाता है, ये है इसका लाभ। इस प्रकार की फसलें ऐसे पादपों के विकास में सहायक है जिनमें या जिनसे वैकल्पिक पदार्थों की आपूर्ति भी की जाती है। आई होप समझ आ गया होगा कि क्या है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है भाई साहब, ये देखिए पेस्ट डाल रहे हैं ना, मर मर के डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, एकदम छिड़काव कर रहे हैं हम लोग, ठीक। लेकिन क्या होता है कि ये सब करने से, ये सब करने से प्लांट को भी नुकसान पहुंच जाता है, क्योंकि यहाँ से कभी-कभी होता है ना कि नालियों से पानी जा रहा है, तालाबों में जा रहा है, तो तालाबों को भी दूषित कर रहे हैं इस पीड़कनाशी की सहायता से, तो इससे हम बच सकते हैं इसके माध्यम से, रूपांतरित फसल के माध्यम से, ठीक है। चलो अब हानि क्या पूछा है भाई साहब, इसके हानि पूछ देगा, कभी लाभ पूछ देता है, तो दोनों याद रखेंगे। कभी कभी लाभ भी आया है पेपर में, हानि भी पूछा गया, तो दोनों को याद रखेंगे। क्या हानि है इस प्रकार की कुछ फसल? सबसे पहले तो ये है बीज उत्पन्न करने की शक्ति नहीं होती, बहुत कम होती, बीज उत्पन्न नहीं कर पाते, सबसे पहले तो ये दिक्कत है, ठीक है। अब ये भी है कि किसान बेचारे, किसान बेचारे तो इतने रईस तो होते नहीं है, है ना, बहुत ज्यादा अमीर तो होते नहीं है, कई कई होते हैं, गौटिया लोग कैसे होते हैं, होते हैं, लेकिन बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो नहीं होते हैं, ठीक है। तो अब प्रत्येक इन फसलों को नहीं उगा सकते, हर किसान नहीं उगा सकते, छोटे किसान बेचारे है ना, वो लोग नहीं चुगा सकते भाई साहब, मैं देखी हूँ, ठीक है। एक एक रुपए के लिए दूसरे से मांगना पड़ रहा है, उधार ले लेके करते हैं, अपना कितना जीवन पूर्ति करते हैं उन लोग अच्छे से जानते हो, है ना। चलो, तो प्रत्येक छोटे किसान प्रत्येक बार इन फसलों को नहीं उगा सकते क्योंकि ये फसलें बहुत ज्यादा महंगी, इतने पैसे नहीं होते उनके पास में। ये है, इस प्रकार की फसलों से लोगों में एलर्जी उत्पन्न होने की भी संभावनाएं होती है। हो सकता है ना कि ऐसा डीएनए ट्रांसफर कर दियो कि एलर्जी भी उत्पन्न हो गई, किसी किसी में सूट नहीं कर रहा है तो एलर्जी भी उत्पन्न होती है, तो ये इसके हानि होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है भाई, ये देखिए, ये हमारी नानी नानी है, तो नानी बेचारी कैसे कर रही है, देखो कैसे रूपांतरित फसल यूज कर रहे हैं, ये देखो बेचारा छिड़काव कर रहा है। तो ये कुछ दिखाने के लिए रखी हूँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्राई प्रोटीन्स क्या है। याद है वो दिन जब मैंने क्राई प्रोटीन्स बताया था, फिर से यहाँ पर रिपीट नहीं करूंगी, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो उस पर चर्चा करने वाली हूँ। तो क्राई प्रोटीन मैंने पहले ही रिपीट किया था, क्या इंपॉर्टेंट है इस पर हम बात करेंगे, ठीक है। तो क्राई जो प्रोटीन है एक जीन है, एक्चुअल में क्या है ये जीन है जो कि बैक्टीरिया से बनाया गया है, ठीक है। जीन्स है, क्राई क्या है, एक प्रो, क्राई प्रोटीन हम जब भी बोलते हैं तो याद रखना एक जीन्स की हम बात करते हैं, जीन्स से कूटबद्ध होता है, बैक्टीरिया से बना हुआ है ये प्रोटीन, ठीक है। अब उस जीव का नाम बताना है भाई जो इसको पैदा करता है, कौन करता है, ये भी हमने बताया था, याद करो हमने पूरा बताया है, ठीक है। याद है कि नहीं याद है आप लोग को? याद रखना है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस याद करो, बीटी, बीटी कपास है ना, तो बीटी कपास याद है कि नहीं? पहले कमेंट में लिखो भाई आंसर, आप लोग लिखते नहीं हो, मुझे लगता है आप पढ़ते ही नहीं हो, आप पढ़ते हो तो आंसर भी लिखा करो। कौन सा वो जीव है आप लोग मुझे बताओगे, उस जीव का नाम बताओ जो इसे पैदा करते हैं। बीटी कपास वाला मुझे बताओ, बीटी टॉक्सिन क्या है, उसका बीटी का फुल फॉर्म क्या है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर आंसर बताएंगे बीटी क्या है। ये एग्जाम्पल इसलिए क्योंकि पेपर में आता है, ठीक है। चलो प्रोटीन कैसे उत्पन्न होता है ये हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ये देख रहे हो कि जीवों में विष जिस जीन द्वारा कूटबद्ध होते हैं उसी को हम बोलते हैं क्राई कहते हैं। क्राई एक प्रोटीन है जो कि बैक्टीरिया से बनाया गया है। आप लोग उस बैक्टीरिया का नाम आप लोग खुद बताओगे, मैं नहीं बताऊंगी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। यह प्रोटीन फसल पादपों को कीट पीड़कों के प्रति, यानी कि कोई भी आ, कोई भी जो, जैसे कोई कीट है, अब उस फसल को खराब कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, आपको पता होगा बड वॉर्म करके मैंने पिछले लेक्चर में बताया था जब मैंने एक अंक एक प्रश्नों की बात की थी। बड वॉर्म या बॉल वॉर्म भी नाम से हम जानते हैं ज़्यादातर इसको, वो ऐसा कीट है जो फसलों को नुकसान करता है, ठीक है। अब जब फसल को अच्छा दिखा देती हूँ तब ज़्यादा दिमाग में पड़ेगा, ये बत्ती जल जाएगी आप लोगों की, ठीक है। तो ये है वो बड वॉर्म, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, जरूर मुझे बताओ भाई। देखो ये है आपका, ये जो ग्रीन कलर का दिखा है, पत्ती में छुप गया है बेचारा, तो ये है बड वॉर्म है। और इस कीट के कारण ये कीट क्या करता है, फसल को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। अब जब ये फसल, जैसे कपास की फसल को नुकसान पहुंचाता था, तो ये जब फसल को नुकसान पहुंचाता है तो हम फसल को ठीक करने के लिए क्या करेंगे, एक बैक्टीरिया जिसका नाम क्या है उसको कमेंट करके आप बताओगे, मैंने पिछले लेक्चर में बताया है, बीटी करके बोल देती हूँ ज्यादा अच्छा लगेगा। उस बीटी बैक्टीरिया जो है, बैक्टीरिया उसका यूज करके, यानी कि उस बैक्टीरिया में क्या पाया जाता है, एक प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है। प्रोटीन मतलब जीन युक्त, है ना। तो उस प्रोटीन को हम क्या करेंगे, प्लांट में हम ट्रांसफर करते हैं और उस वो प्रोटीन जो होता है क्रिस्टल फॉर्म में होता है, इसीलिए हम इसका नाम रखेंगे क्या, क्राई। क्राई मतलब क्रिस्टल, ठीक है, क्रिस्टल प्रोटीन। अब इस क्रिस्टल प्रोटीन को ध्यान से देखोगे तो ये बैक्टीरिया में पाया जाता है। जब हम हम क्या करेंगे, इस क्रिस्टल प्रोटीन को, यानी कि बैक्टीरिया क्रिस्टल प्रोटीन को क्या करेंगे, या बैक्टीरिया को हम किस में ट्रांसफर कर दे रहे हैं, इसके जीन्स को इस प्लांट में ट्रांसफर कर दिए। अब ये बेचारा आएगा धीरे धीरे खाने के लिए, तब क्या होगा, क्रिस्टल प्रोटीन जो होता है इनके स्टमक, इसके टमी के लिए होता है हानिकारक, यानी कि बड वॉर्म जो कीट है या कीड़ा हम कह सकते हैं, जब भी ये पेड़ पौधे को ये खाएगा, क्योंकि हमने जीन्स को ट्रांसफर कर दिया बैक्टीरिया का, और उस बैक्टीरिया का जो जीन्स क्रिस्टल युक्त होता है जब इसके स्टमक में जाता है तो इसके डाइजेस्टिव सिस्टम को खराब कर देता है, ठीक है। तो जब खराब करेगा तो उसके लिए क्या हो जाएगा, टॉक्सिक हो जाएगा। किसके लिए, इस कीट के लिए। समझ आ रहा है आप लोगों को? जैसे सपोज मैं हूं, ठीक है, मैं हूं एक बैक्टीरिया और मेरे अंदर है एक क्रिस्टल जीन्स है, ठीक है। जब भी जब भी मुझे कोई पेड़ पौधा, जैसे मैं हूँ बेटी बैक्टीरिया हूँ और बैक्टीरिया में बहुत अच्छा वाला एक टॉक्सिक जीन्स है। अब क्या करेंगे, मेरे अंदर इतना अच्छा जीन्स है कि मैं मेरे जीन्स को क्या करेंगे, एक प्लांट के जीन्स में ट्रांसफर कर दिए, ठीक है। अब जब प्लांट प्लांट तो अच्छा है हमारे लिए, हमको तो जरूरत है इस चीज़ की, तो हम चाहते हैं कि कोई कीट उसको खराब ना करे, तो हम अपने जीन्स को, मतलब मेरे अंदर के जीन्स को उसके अंदर ट्रांसफर कर दूंगी और क्या करूंगी, जब भी कोई भी कीड़ा उसको खाएगा तो वो खत्म हो जाएगा, मृत्यु हो जाएगी उसकी, तो उससे वो पौधा बच गया। सेम प्रोसीजर यहाँ है, हम यहाँ पर मेरे ना लेकर के बैक्टीरिया लेते हैं और बैक्टीरिया के जीन्स को हम इसमें ट्रांसफर कर देते हैं किसमें, पौधे में। और जब भी ये कीड़ा वहां पर खाएगा तब क्या हो जाएगा, इस ये कीड़ा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था क्या, देखो यही है वो कीट। और जब, और ये जो दिख रहा है इस तरीके से जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, यही है क्रिस्टल, क्रिस्टल प्रोटीन है, ठीक है। तो जब इसके टमी में जाएगा यानी कि स्टमक में जाएगा तो क्या होगा भाई, डाइजेस्टिव सिस्टम को खराब कर देगा, वहां के लिए टॉक्सिक हो जाएगा और ये मर जाएगा, ठीक है। चलो ये देखो, ये है, नहीं बताऊंगी, छुपा देती हूँ, मत देखो, ठीक है, नहीं तो बता दोगे आंसर एक ही बार में बता दोगे, बैसिलस थुरिंजिएंसिस बीटी। तो ये उसका एक डायग्राम है और यही बीटी टॉक्सिन है, क्रिस्टल है, और यही उसके पेट में जाएगा, अ, कीट के, और ये क्या कर देता है, नष्ट कर देता है, ठीक है। इसमें भी डीएनए होता है, एंडोस्पर्म होता है, सेल मेम्ब्रेन होता है, सेल वॉल होता है। ये चीजें आप लोग को पता होगी अगर पढ़ा हो। नेक्स्ट क्या लिखा है भाई, कौन सा प्रोटीन होता है, ये भी याद रखना। क्राई फर्स्ट, देखो क्या लिखा है, क्राई फर्स्ट एसी ए सी, ठीक है, क्राई फर्स्ट एसी और क्राई सेकंड ए बी, ठीक है, क्या है, A B, cry second A B और क्राई फर्स्ट ए सी, ये दोनों चीज को याद रखना, ये दो प्रकार के प्रोटीन होते हैं, क्राई प्रोटीन, ठीक है। और ये क्या करते हैं, कपास के मुकुल कृमि यानी कि बड वॉर्म को कंट्रोल करने का, यानी कि उस कीड़े को नियंत्रित करने का कार्य करते हैं। जबकि क्राई फर्स्ट ए बी और क्राई, अ, फर्स्ट ए बी मक्का छेदक, जो मक्का का प्लांट जो होता है पत्तियों में देखना छेद छेद जो दिख-, दिखाई देता है, छेदक को कंट्रोल करने का कार्य करते हैं, नहीं तो खराब नहीं हो जाएगा वो। ये प्रोटीन कई प्रकार के कीटों की प्रजातियों के लिए टॉक्सिक है, लेकिन मनुष्य के लिए हानिकारक नहीं, इसलिए तो मनुष्य खा लेता है इसको, है ना। तो इनके लिए है, पौधों के लिए हानिकारक है, प-, पौधों में उपस्थित कीड़ों के लिए हानिकारक होता है, पौ-, हमारे लिए नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट है, पारजीनी जंतु क्या है, इस जंतु का उत्पादन किन कारणों से किया जाता है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले पारजी-, अ, पारजीनी हमने पढ़ा था, ट्रांसजेनिक जंतु की बात की थी, वही डीएनए का, डीएनए को हम क्या करते हैं, एक जंतु में ट्रांसफर होंगे, कोई भी जीवित जीव हो चाहे किसी भी का भी डीएनए है उसमें जीवित जीव में हम ट्रांसफर कर देते हैं, रेजिस्टेंस होना चाहिए, इस पर हम देखते हैं। चलिए क्या है भाई, जंतुओं में अंडे व शुक्राणु अथवा जायगोट हम बोल सकते हैं ना, अंडाणु और शुक्राणु आपस में मिलते हैं तो क्या बनते हैं, जायगोट ही बनते हैं। या हम जायगोट में क्या करते हैं, बाहरी जीन्स के वाहक के माध्यम से प्रविष्ट कराकर पारजीनी ट्रांसजेनिक जंतु बना देते हैं। किसी दूसरे टाइप का हमने दूसरा कोई माध्यम का एक जीन लिया है, किसी का भी हो सकता है, चाहे वो मनुष्य को हो चाहे दूसरे जीव जंतु का। जैसे एक एग्जाम्पल सुनना, मान लो जाए ये एक चूहा है, ठीक है, एक चूहा है और इस चू, चूहा लिखा है, देखो देख रहे हो, चूह लिखा गया। अब चूहा लिख देती हूँ भाई, चूह पढ़ोगे नहीं तो बोलोगे मैडम चूह लिख दिए। चूहा है, ठीक है। अब इस चूहे में हम क्या करेंगे, मान लो जाए, मान लो जाए ये कोई मनुष्य है, ठीक है, ये क्या है भाई साहब, मनुष्य, और मनुष्य में है मान लो जाए स्तन कैंसर, ठीक है, स्तन कैंसर है। अब इस मनुष्य के स्तन कैंसर को मैं क्या करूंगी, इस चूहे में, क्योंकि इसमें तो स्तन कैंसर वाला डीएनए होगा, अब इस डीएनए को यानी कि स्तन कैंसर वाले डीएनए को, जीन्स को मैं क्या कर दूंगी, इस पर चूहों पर ट्रांसफर कर दूंगी, तो चूहों में भी स्तन कैंसर हो जाएगा, सीधी सीधी बात है, इसमें भी कैंसर के लक्षण दिखाई देंगे, होगा ना। ये क्या है, चूहा है और चूहा एक बार मनुष्य है, तो मनुष्य में स्तन कैंसर हो गया, और स्तन कैंसर मतलब डीएनए है ना, तो स्तन कैंसर में उपस्थित डीएनए को हम चूहों में ट्रांसफर कर देते हैं। सबसे पहले तो ये है, जब चूहों में हम ट्रांसफर करते हैं तो चूहा भी स्तन कैंसर का शिकार हो जाएगा, सीधी सीधी बात है, इसमें भी कैंसर आ गया। तो हम क्या करेंगे, पहले इस पर प्रयोग करेंगे, अपना जो भी कैंसर को ठीक करने वाला जो भी प्रयोग होगा सबसे पहले हम चूहों पर प्रयोग करेंगे। समझ आ रहा है? जब चूहों पर प्रयोग करेंगे तो हमको एक रिजल्ट दिखाई देगा, तो अब हम उस रिजल्ट को हम मनुष्य पर भी कर सकते हैं ट्राई, ठीक है। तो ये इस, इस, इसके माध्यम से ही ये संभव हो सका है। जरूरी नहीं है कि सिर्फ स्तन कैंसर की ही बात हो, मैं हो सकता है दूसरी चीज की भी बात कर सकती हूँ। हो सकता है कि इस चूहे में इंसुलिन बनाना हो तो इंसुलिन बनाने वाला यहाँ से इंसुलिन बनाने वाले मनुष्य में उपस्थित जो इंसुलिन बनता है वहां से ट्रांसफर करके चूहे में इंजेक्ट करा सकते हैं। तो आप अपनी इच्छा के अनुसार कर सकते हो। दिस इज क्या है, पारजीनी जंतु, ट्रांसजेनिक एनिमल, ठीक है, समझ आ गया। तो ये है भाई बाहरी जीन के वाहक के माध्यम से कोई भी वेक्टर प्लाज्मिड, वाहक मतलब प्लाज्मिड याद रखना, प्लाज्मिड के माध्यम से ही हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करते हैं किसी भी जंतु पर, ठीक है। तो क्या है इसका प्रमुख कारण, इसके हम बारे में बात करेंगे भाई। इन जंतुओं का उत्पादन, उत्पादन करने का क्या रीजन है। तो पहला देखो, जंतुओं जैसे गाय है, सुअर है, भेड़ है, बकरी, बकरे लिखा है, बकरी लिख दो, आदि के शरीर में औषधीय रूप में महत्वपूर्ण पदार्थ यानी कि एंटीबॉडीज बना सकते हैं, वैक्सीन तैयार कर सकते हैं, आदि के उत्पादन के लिए कर सकते हैं। आप गाय बनाओ, गाय के अंदर एंटीबायोटिक बना लो ज्यादा मात्रा में, चाहे सुअर है, चाहे भेड़ है, चाहे बकरी, इसी में ही आप एक से ज्यादा एंटीबायोटिक बना सकते हो, वैक्सीन तैयार कर सकते हो, इसके लिए हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, जंतु क्लोन का निर्माण करना। जंतु क्लोन का मतलब होता है कॉपी तैयार करना, सीधे सीधे बात है, एक से बहुत सारे कॉपी तैयार करने के लिए किया जा सकता है। उच्च कोटि के पालतू पशुओं के नस्ल के उत्पादन, अच्छे गुणवत्ता युक्त पालतू जो पशु होते हैं, जैसे गाय हो गई, बकरी हो गई, जिससे हमको प्रोडक्शन अच्छा मिलता है, ठीक है, भेड़ हो गया, इनके पशुओं में नस्लों के उत्पादन में हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलो ये है, देखो भाई क्या है, ये चूहा है। चूहा का मैंने बताया था आप लोगों को, तो ये चूहा पर इसका प्रयोग किया गया था, वो स्तन कैंसर इसी का ही उदाहरण था। इस चूहों पर स्तन कैंसर जो है उसके डीएनए को इस पर ट्रांसफर करके यहाँ पर कैंसर उत्पन्न किया गया था। बेचारे चूहा मासूम से दिखने वाले इस चूहों पर नन्हे मुन्ने रहे हैं, तो इन पर ही प्रयोग किया गया था। और सबसे पहले चूहों पर प्रयोग करके ही ये वाला जो पार्जनी जंतु है इसके बारे में बात हुई थी, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आप लोग को समझ आ रहा होगा कि क्वेश्चन पूछा गया कैसे जाता है। मेरा ये पूरा बताने का मेरा मकसद ही यही है कि आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम पैटर्न में अगर ऐसे क्वेश्चन दे दिए तो आप आंसर राइटिंग कितना लिखो, क्या लिखो, कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो आप प्रैक्टिस करो लिखने की, आप बार बार प्रैक्टिस करो लिखने की, टाइम मैनेजमेंट करो, आप खुद से पुराने क्वेश्चन जो होते हैं उसको तीन घंटे के अंदर सॉल्व करने की कोशिश करो। कोई भी कोई भी सीजन के 2019 के ले लो, 18 के ले लो, 17 के ले लो, 22 के ले लो, जो भी आपको लगता है तीन घंटे प्रैक्टिस करो कि लिखने का प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी होता है ना बच्चे आता तो है पर एग्जाम्स में होता है डर के मारे आधे से ज्यादा पसीने छूटते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है, प्रैक्टिस करे रहोगे तो आपके दिमाग में एकदम लगे ना म्यूजिक चल रहा है, बढ़िया मैं बना लूंगा, ठीक है। तो चलो भाई आज चलते हैं, आज के लिए इतना काफ़ी है। उम्मीद करती होंगी कि ये सारे प्रश्न आपने समझे होंगे, लिखे होंगे। यदि किसी भी टॉपिक में यहाँ पर पढ़ाया हुआ किसी भी टॉपिक में कोई डाउट है तो ज़रूर मुझे एक बार मैसेज करें या कमेंट करके ज़रूर वहाँ पर मुझे बताएं कि इसमें थोड़ा सा दिक्कत है। तो वहाँ पर मैं एक बार जब मैं नया सीजन स्टार्ट करूँगी, नया है ना, चार अंक वाले प्रश्नों पर, उस पर एक बार मैं चर्चा जरूर कर दूंगी, ठीक है। तो चलिए मैं मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।